शायर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें दहगाव रंगारी बन सकता है कोरोना का होट स्पोर्ट आज फिर चार कोरोना पॉजिटिव मिले है साव नेरतासिल के दहगाव रंगारी में शनिवार को सबजी विक्रेता संक्रमित पाया गया उस बादिस सबजी विक्रेता के परिवार के कॉरिंटाइन आज सोमवार को चार लोग भी संक्रमित पाए यहाँ चारों लोग एक ही परिवार के बताय जा रहे हैं बादित सब्जी विक्रेता के संपर्क में आएकुल 28 लोग की कोरोना जाच रईवार को की गई इन चारों की रिपोर्ट आज आने से परिसर में हडकम्प मच गया इन में से बादित सब्जी विक्रेता की पतनी दो बेटिया और मा का समाविश है सब्जी विक्रेता पॉजिटिव आने के बाद उसकी मा, शनिवार और रईविवार को उसके दहेगाव के दूसरे बेटे और कुछ पहचानवालों के घर पर भी जाने की जानकारी सुत्रों के मुताबिक प्राप्त हुई ग्रामपंचायद प्रशासन ने बताया कि बादिस सब्जी विक्रेता के संपर्क में आए काफी लोग और भी सामने आने की है अंजाने में सब्जी विक्रेता के संपर्क में आने वाले लोगों का पता चलपाना मुश्किल हो रहा है दहेगाव रंगारिस सावनेर तहसिल कोरोना का होट स्वन बनने की आशंका राश्रवादी कॉंग्रिस नागपुर जिला उपादेक्ष किशोर चौधरी ने जताई है दिनों दिन कोरोना बादितों की संख्यात तेजी से बढ़ने लगी है कोरोना संक्रमन में दहेगाव के अभी तक कुल 6 लोग पॉजिटिव मिले है लेकिन बादित सबजी विक्रेता के मिलने कोरोना की चैन तोड़ने के लिए संबंदित प्रशाशन को कड़े कदम उठाना जरूरी पर सकता है कोरोना संब्सक्रमन में दोन डोक्तर होते हैं क्यामरा परसन अरुन महाजन के साथ खापर केड़ा से दिलिप गजबे की रिपोर्ट